अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिये हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें फेस्टिवल सीजन के बाद प्याज की कीमते लोगों को रूलाने का काम कर रही है खुद्रा बाजार में प्याज की कीमत सो रूपय परती किलो पहुँच गई है फिलाल प्याज की बढ़ती कीमतों से राहत मिलने के आसार दिखाई नहीं दे रहे है प्याज की कीमतों में आई उच्छाल से आम लोगों की जेब पर असर दिखाई दे रहा है लोगों की रसोई से प्याज गाय भी हो गया है दिल्ली एंचियार में भी प्याज 80 से 85 रुपए किलो के भाव में बिक रहा है वही कई इलाकों में प्याज के भाव 100 रुपए परती किलो बढ़ चुके है प्याज टेडर्स के एक सदश्य का कहना है कि महराष्टा, मध्यापर्देश और करनाटक से आने वाला प्याज दिल्ली नहीं पहुँच रहा है पसल पर मौसम की मार भी पड़ी है उनका कहना है कि अगले 15 दिनों में प्याज के भाव और भढ़ जाएंगे इसकी वज़य है कि केवल अलवर के प्याज से उपबोग पूरा नहीं हो पा रहा है वही करनाटका और नाशिक का इस्टोग भी खतम हो जाएगा वही प्याज को लेकर सियासत भी तेज हो रही है बीजेपी ने दिल्ली सरकार पर इसका आरोप मढ़ा है उनका कहना है कि सरकारी रेट पर दिल्ली वाशियों को प्याज नहीं उपलब्त कराया जा रहा के अंदर सरकार की और से 23.9 रुपे पर्दी किलो प्याज मुहया कराया जा रहा है लेकिन दिल्ली सरकार सियासत कर रही है दोस्तों आपको प्याज को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जोरूबत आईएगा